चलिए, तो इस वीडियो का टॉपिक रहेगा SBI में जो उसका profile password और लॉगिन पासवर्ड है उसको आप कैसे चेंज कर सकते हैं। उसको चेंज करने के लिए आपको, अगर आप मोबाइल में कर रहे हैं तो आप मोबाइल का भी कोई ब्राउज़र ले लीजिए, और अगर आप डेस्कटॉप में कर रहे हैं जैसे कि मैं कर रहा हूँ तो यहाँ भी आप कोई भी ब्राउज़र सेलेक्ट कर सकते हैं। तो मेरे केस में मैं माइक्रोसॉफ्ट एज को लेता हूँ। उसके बाद आपको जो भी इसका एड्रेस बार आता है वहाँ पे SBI लिख के सर्च करना है, और जो पहला वेबसाइट आए स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का SBI online, उसमें आपको चले जाना है। यहाँ पे आपको लॉगिन में सेलेक्ट करना है, पर्सनल बैंकिंग में, कॉर्पोरेट वाला में नहीं, पर्सनल बैंकिंग में, और लॉगिन दबाना है। उसके बाद कंटिन्यू टू लॉगिन में क्लिक करना है। यहाँ पे आपको forget user name and login password में क्लिक करना है। जब भी आप ये कर रहे होंगे तो आपके पास एटीएम कार्ड, आपका अकाउंट नंबर, आपका रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर होना बहुत ही आवश्यक है। यहाँ पे आप फॉरगेट माय लॉगिन पासवर्ड में क्लिक करना है और नेक्स्ट करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना यूज़र नेम डालना है, मैं डाल लेता हूँ। और उसके बाद यहाँ पे आपको अपना अकाउंट नंबर डालना है, जिस भी नंबर का आप पासवर्ड चेंज कर रहे हैं। उसके बाद आपका कंट्री यहाँ पे सेलेक्ट करना है। यहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर देना है, मैं डाल लेता हूँ अपना रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना डेट ऑफ बर्थ फिल कर देना है। उसके बाद यहाँ जो कैप्चा दिख रहा है उसको आपको फिल कर लेना है और सबमिट पे क्लिक करना है। उसके बाद आपका रजिस्टर्ड मोबाइल में एक ओटीपी जाएगा, उसको आपको यहाँ पे दर्ज करना है। तो देख लेता हूँ मैं आया कि नहीं। हाँ, मेरा ओटीपी आ चुका है, तो मैं यहाँ पे ओटीपी डाल देता हूँ। उसके बाद आपको कंफर्म पे क्लिक करना है। कंफर्म में आप जैसे क्लिक करेंगे तो आपके पास यहाँ पे तीन ऑप्शन आएगा, using ATM card detail, using profile password, reset your login password, visiting branch. मतलब यहाँ पे आपको ब्रांच जाना पड़ेगा। यहाँ पे अगर आपको अपना profile password याद है तो उससे भी कर सकते हैं, और यहाँ पे आपको एटीएम के डिटेल। तो यहाँ मैं आपको दोनों बताने वाला हूँ, profile password और लॉगिन पासवर्ड दोनों को चेंज करना है। तो उस केस में मैं यहाँ पे एटीएम कार्ड यूज करता हूँ, क्योंकि profile password तो हमको चेंज करना ही है। तो एटीएम कार्ड डिटेल सेट करेंगे और यहाँ पे सबमिट क्लिक करेंगे। उसके बाद जो आपका कार्ड होगा उसको सेलेक्ट करके कंफर्म करना है। फिर उसका एक्सपायरी डेट आपको सेलेक्ट करना है और एक्सपायरी ईयर। उसके बाद जो आपका कार्ड में नाम होगा वो आपको यहाँ पे डाल देना है। उसके बाद आपका जो पिन होगा उसको यहाँ पे डाल देना है, और यहाँ पे जो आपका कैप्चा दिख रहा है उसको सावधानीपूर्वक फिल कर ले देगा न्यू पासवर्ड बनाने के लिए। तो देखिए आ चुका है ये न्यू पेज। यहाँ पे फर्स्ट में आपको पासवर्ड डालना है, फिर उसे कंफर्म पासवर्ड डालना है। और पासवर्ड जब भी बनाए आप मिक्स करके बनाना है, कुछ नंबर, कुछ लेटर, कुछ बड़े लेटर और कुछ स्पेशल करेक्टर।
अब उसके बाद यहाँ पे सबमिट पर क्लिक करें। देख सकते हैं आपका पासवर्ड सक्सेसफुली चेंज हो गया। अब इस टैब को क्लोज कर दें और इस टैब को भी क्लोज कर लें, क्योंकि आप इसमें फिर से ट्राई कीजिएगा तो आपको लॉगिन नहीं करने देगा और आप फिर से परेशान होते रहिएगा। इसलिए यहाँ न्यू टैब लेना है और फिर से यहाँ पे SBI में सर्च करना है। फिर से सेम प्रोसेस आपको जाना है, लॉगिन पे क्लिक करना है, प्रोसीड टू लॉगिन, और यहाँ पे आपको अपने यूज़र नेम और पासवर्ड डालना है। अभी जो पासवर्ड आपने बनाया है वही पासवर्ड आपको यहाँ नीचे डालना है। अब यहाँ पे आपको अपना मोबाइल पर वन टाइम पासवर्ड मिलेगा, उसको आपको यहाँ पे फिल करना है। तो मैं यहाँ पे फिल कर लेता हूँ जो मेरे मोबाइल में भी आया है। और यहाँ पे सबमिट पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे माय अकाउंट एंड प्रोफाइल पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे प्रोफाइल पे आना है। उसके बाद आपको यहाँ फिर से प्रोफाइल में माय प्रोफाइल में क्लिक करना है। अब देखिए यहाँ पे आपको profile password का ऑप्शन आ गया। यहाँ से फॉरगेट profile password करके आप चेंज कर सकते हैं, या फिर यहाँ प्रोफाइल में जाना है और यहाँ पे चेंज पासवर्ड पर क्लिक करना है। और यहाँ पे अगर लॉगिन पासवर्ड चेंज करना है तो यहाँ से, और profile password चेंज करना है तो यहाँ से। अब क्योंकि मुझे अपना पुराना पासवर्ड पता नहीं है और आप लोग को भी नहीं पता होगा, इसीलिए आप ये वीडियो देख रहे हैं। तो यहाँ पे आपको फॉरगेट profile password पर क्लिक करना है। इसमें क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपके मोबाइल पर वन टाइम पासवर्ड आएगा, उसको आपको यहाँ पे फिल कर देना है और यहाँ पे सबमिट पे क्लिक करना है। अब देख सकते हैं अगर आपको आपका हिंट क्वेश्चन याद है तो आप यहाँ से कर सकते हैं। अगर आपको आपके पास ना आपका हिंट क्वेश्चन है ना आपको डेबिट कार्ड है आपके पास, तो आपको ब्रांच थ्रू होगा। और आपके पास अगर डेबिट कार्ड है तो डेबिट कार्ड थ्रू कर सकते हैं, क्योंकि मान के चलते हैं यहाँ पे हिंट क्वेश्चन हम भूल चुके हैं और ब्रांच हमको जाने का मन नहीं है, तो हम लोग यहाँ पे डेबिट कार्ड से करते हैं। डेबिट कार्ड को सिलेक्ट करना है, फिर से जिस भी अकाउंट को आपको पासवर्ड रिसेट करना है उसको सेलेक्ट करना है। मेरे केस में सिर्फ एक ही अकाउंट है तो बस वो ऑटोमेटिक सिलेक्टेड है। यहाँ पे प्रोसीड करना है।
फिर से आपको यहाँ जो एक्टिव कार्ड होगा उसको सेलेक्ट करके कंफर्म पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आप अपना डेट सेलेक्ट कर लेंगे। डेट सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आप अपना कार्ड में जो नाम होगा वो डाल लेंगे और यहाँ पे अपना pin, ATM pin, pin code मत डाल दीजिएगा, एटीएम पिन डालना है। और यहाँ पे जो कैप्चा दिख रहा है वो डालना है, मैं थोड़ा सा गलत डाल दिया, कैपिटल ए था। और यहाँ पे प्रोसीड पर क्लिक करना है। जैसे ही आपका वैलिडेशन होगा ये ऑटोमेटिकली आपको नया पासवर्ड बनाने के लिए भेज देगा। तो देख सकते हैं यहाँ पे हमको प्रोफाइल और कंफर्म प्रोफाइल का ऑप्शन आ गया है। तो यहाँ पे हम लोग प्रोफाइल डाल देते हैं, जो भी हमारा profile password है मतलब बनाना है। याद रखें पासवर्ड आप जब भी बनाएं तो कॉम्बिनेशन में बनाएं, छोटा मोटा पासवर्ड ना बनाएं। ऐसे अब इसमें टू स्टेप वेरिफिकेशन ऑटोमेटिक सबका ऑन रहता है तो डरने की कोई बात नहीं, लेकिन फिर भी अपना सेफ्टी अपने हाथ में है। आप जितना स्ट्रॉन्ग पासवर्ड बना सकते हैं उतना स्ट्रॉन्ग पासवर्ड बनाएं। और यहाँ पे हिंट क्वेश्चन में आपको जो भी सेलेक्ट करना है सेलेक्ट कर लें, मैं अपने मन से जो है कर लेता हूँ। और यहाँ पे उसका आंसर भी जो आपको लगता है वो दे दें। उसके बाद यहाँ सबमिट पर क्लिक करें। जैसे आप सबमिट पर क्लिक करेंगे देख सकते हैं आपका पासवर्ड सक्सेसफुली चेंज हो चुका है। तो इन दोनों के ज़रिए आप अपना profile password और लॉगिन पासवर्ड दोनों चेंज कर सकते हैं। और अगर इसमें आपको कोई दिक्कत होती है तो आप वीडियो को एक दो बार रिपीट करके देख लें, जिससे है कि आपका सारा डाउट क्लियर हो जाएगा। तो इस वीडियो में इतना ही था, यही दोनों मेरे को बताना था आप लोग को कि लॉगिन पासवर्ड और profile password कैसे चेंज कर सकते हैं, जो मैंने बता दिया। वीडियो देखने के लिए बहुत ही धन्यवाद। और अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगता है तो आप इस Channel में बने रह सकते हैं, जुड़े रह सकते हैं। ऐसे ही वीडियो आपको इस Channel से मिलते रहेंगे।